नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Hamid Khan, team director path IAS academy. Raksha Yadav मेरे साथ बैठी हैं, Accounts Officer 2020 में आप बनी हैं। रक्षा, आपका बहुत बहुत स्वागत।
Thank you sir.
और बहुत प्यारी बच्ची हैं और काफ़ी मेहनत किया है इन्होंने और धीरे धीरे करके जब आप अपनी जमा पूंजी देखते हैं सफलता की कहानी में, तो फिर आपकी मेहनत ही आपकी जमा पूंजी होती है। तो आइए हम रक्षा से बात करते हैं। और इससे पहले आपका चयन सासो के पद के लिए था और आप जॉब में भी हैं और इस साल Accounts Officer आप बन चुकी हैं। रक्षा, ओवरऑल कैसी रही तैयारी आपका? सबसे पहले तो मैं फैमिली बैकग्राउंड जानना चाहूँगा, कहाँ से हैं आप?
जी सर। सर मैं छुई खदान से हूँ, राजनांदगांव का एक छोटा सा तहसील है छुई खदान।
जी। जी।
अ, जो आप नाम तो सुने ही होंगे उसका, तो मैं वहाँ से हूँ सर बेसिकली।
जी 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 जी। बहुत बढ़िया।
हाँ।
पढ़ाई आपकी वहीं पर हुई?
हाँ, मेरा स्कूलिंग छुई खदान से ही हुआ, सरस्वती शिशु मंदिर से पढ़ी हूँ।
हम्म।
उसके बाद वहीं के गवर्नमेंट स्कूल में अ, मेरा इलेवेंथ और ट्वेल्थ का हुआ।
ओके।
उसके बाद मैंने पीईटी की परीक्षा दिलाई थी, जिस जिसको क्लियर करने के बाद मेरे को गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज रायपुर मिला, जहाँ पे मैंने इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग से ग्रेजुएशन कंप्लीट किया।
जी। बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया।
जी सर।
तो इंजीनियरिंग में जाने का कोई विशेष कारण था?
विशेष कारण तो नहीं था सर, बट वही इलेवन ट्वेल्थ में maths लेके पढ़े हैं तो इंजीनियरिंग कर लिए वाला था।
maths से। हम्म, तो उससे रिलेटेड कोई जॉब ट्राई नहीं किया आपने?
जी सर। उससे रिलेटेड जॉब सर उतना ज़्यादा नहीं हो पाया था कि क्योंकि गेट काफ़ी टफ हो गया था और जैसे कि बताई कि गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज में तो वहाँ पे पढ़ाई उतनी अच्छे से मेरी हो नहीं पाई थी कि गेट क्वालिफाई हो सके, इसलिए उसके बाद से ही मैं वहाँ से डाइवर्ट हो गई और फिर मैं इधर प्रिपरेशन में लग गई थी सर।
हम्म। हम्म। जी। जी। हम्म। हम्म। बहुत बढ़िया। तो सिविल सर्विसेज में जाने का ख्याल अचानक आया या किसी ने प्रेरित किया, क्या था?
अ, अचानक तो नहीं आया था सर कि क्योंकि अ, मैं अ, जैसे ही इंजीनियरिंग से निकली उसके बाद ऐसा था अपने मन में कि यार जॉब तो लगानी है, तो जॉब लगानी है, इसके चक्कर में हम बाहर आए, है ना।
जी। जी। हम्म हम्म।
बाहर देखिए तो उस समय बैंकिंग का क्रेज़ ज़्यादा हुआ करता था, तो मैं बैंकिंग की प्रिपरेशन करने लगी।
जी जी जी।
जब बैंकिंग में प्रिपरेशन हो गया तो उसी समय मेरा लगा था क्लरिकल के पोस्ट में, देना बैंक में मैं क्लरिकल के पोस्ट में थी।
हम्म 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 हम्म।
फिर उसके बाद मेरे ही बैच के, मेरे ही कॉलेज के कुछ लोग जो हैं पीएससी में सेलेक्टेड हुए, वो लोग आगे बढ़े, तो वो लोग से मैंने प्रेरणा ली कि अ, मेरे ही साथ थे अ, जो आगे बढ़े हैं मेरे साथ, तो मुझे लगा कि यार मैं भी कर सकती हूँ कि तो फिर मैंने ट्राई किया।
हम्म। जी। जी। बहुत बढ़िया। हम्म हम्म।
2017 में मैंने पहली बार पीएससी का पेपर दिया था, तो जिसमें मेरा pre भी क्वालिफाई हुआ, mains भी क्वालिफाई हुआ, इंटरव्यू कॉल लेटर आया, तो मैं आपके पास आई थी और यहाँ से मॉक इंटरव्यू का मैंने कोर्स किया और मेरे को बहुत अच्छा गाइडेंस जो है आपके और मैडम की ओर से मिला कि अपने आप को कैसे रिप्रेजेंट करना है इंटरव्यू में, क्योंकि अ, क्योंकि बैंक का जो पेपर था खाली पेपर दिलाओ और सिलेक्शन था, तो इंटरव्यू का मेरे पास कोई भी आइडिया नहीं था कि अपने आप को प्रेजेंट कैसे करना है, दिखना कैसा है, बोलना कैसा है।
जी। जी जी बिल्कुल मेरे हम्म हम्म बिल्कुल ठीक। जी जी। जी जी जी। जी जी। जी जी।
तो इसमें अ, आपने और मैम ने, खासकर मैम ने काफ़ी मेरी हेल्प की थी कि ये करना, ये मत करना, ये बोलना, जिससे मेरे को काफ़ी प्रेरणा मिली थी।
जी जी जी। जी जी जी।
तो वो मेरा पहला सिलेक्शन था सर, जिसमें मैं अधीनस्थ लेखा सेवा अधिकारी बनी।
बहुत बढ़िया।
जी सर।
उसके बाद जॉब के साथ साथ कैसे मैनेज किया आपने? 2020 तक लंबा समय है।
जी सर। अ, अ, जैसे आप जानते तो हैं सर कि 2019 का जो mains था उसमें काफ़ी गैप हो चुका था।
जी। जी।
तो अ, मेरी तैयारी ऐसी थी कि मुझे अब 19 या 20 में कोई भी हो, दोनों में से किसी भी एक में क्लास 2 का पोस्ट उठाना ही था, ऐसा था, जिसके लिए मैंने कंप्लीट तैयारी की और साथ ही साथ लॉकडाउन लगा, उसमें हमको थोड़ा समय मिल गया कि चलो अब पढ़ लिया जाए।
जी जी जी। जी। बिल्कुल। जी।
साथ ही ग्रुप स्टडी, ग्रुप स्टडी मेरे लिए काफ़ी हेल्पफुल रही कि मैं अ, अपने बैच के मैडम और सर के साथ जो है पढ़ करके मैं काफ़ी थोड़ा आगे बढ़ी।
हम्म हेल्पफुल रही।
मतलब पहले तो थी बट सासों से भी आगे बढ़ना था, तो उन, उनकी हेल्प से मैं थोड़ी आगे बढ़ी थी सर, ऐसा था।
जी। डेफिनेटली।
तो मेरा ज़्यादा अच्छा तैयारी था 19 में, है ना, लेकिन अब उसको अच्छा लग नहीं <laughs> मानूंगी कि उसमें कोई पोस्ट नहीं मिला, बट उसका रिजल्ट जो है मेरे को 20 में मिला कि मेरे को Accounts Officer का पोस्ट मिला सर।
हम्म हम्म बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया।
जी सर।
अ, दोस्तों ग्रेजुअली चीज़ें होती हैं, एकदम से नहीं होती। सबसे बढ़िया चीज़ और इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आप पेशेंस रखते हैं, धैर्य के साथ आप अपना नेचुरल गेम खेलते जाते हैं एंड then preparation आगे बढ़ती है। अ, रक्षा, इस बीच कभी कोई चैलेंज मिला कि ये सब्जेक्ट पर्टिकुलर परेशान करता है?
हाँ सर, मेरे को सबसे ज़्यादा हुआ जो अभी नया सब्जेक्ट जो ऐड हुआ था सेवेंथ पेपर, जो अ, मेरे लिए नहीं बाकी काफ़ी लोगों के लिए टफ रहा वो।
जी। हाँ। हम्म हम्म।
तो वो हमेशा एक चैलेंजिंग टाइप, चैलेंजिंग सा ही मेरे सामने आया कि यार इसको तैयारी कैसा करें, क्योंकि वो थोड़ा सा हट के सब्जेक्ट था।
जी जी। जी जी। ठीक है।
और उसके अलावा अ, मेरे को मतलब हम सब बहुत लाइटली लेते हैं हम फर्स्ट पेपर को कि यार अ, हिंदी है, इंग्लिश है और छत्तीसगढ़ी हम बना लेंगे, लेकिन अगर देखा जाए तो वो सबसे बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है जिसमें हम ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं सर।
जी। लैंग्वेज है। जी। हम्म। बहुत बढ़िया।
और ये सेवेंथ पेपर मेरे को थोड़ा चैलेंजिंग लगा सर, और ज़्यादा मैंने मेहनत की थी फर्स्ट पेपर में, जिसका रिजल्ट मेरे को मिला कि यार काफ़ी अच्छे नंबर उसमें मेरे रहे।
हम्म हम्म। ओके। हम्म हम्म हम्म।
जी सर।
ऐसे और ऐसे को कैसे प्लान किया आपने?
इसे सर म प्लान करने के लिए मैंने बहुत सारे पहले तो टॉपिक्स कलेक्ट किए थे, जिसके बारे में ख़ैर न्यूज़पेपर रीडिंग तो अभी हम करते ही हैं और उसके बारे में चीज़ें कलेक्ट करना या कुछ वीडियोज़ देख लेना, जिससे हम लोग को जनरल नॉलेज हो सके कि है क्या चीज़, मुद्दा क्या चीज़ है, उठा कहाँ से है, कहाँ जा रहा है, क्या हो सकता है।
जी, जी। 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 हुँ, हुँ।
तो इस पे जब हम विचार करने लगते हैं तो एक निबंध की रूपरेखा ऐसे ही हमारे माइंड में बनती है।
जी।
तो मेरा ये था एसे लिखने से पहले कि मैं कम से कम पहले उसकी जो एक रूपरेखा है वो मैं अपने दिमाग में बना लूँ।
जी। हुँ, हुँ।
थोड़ा-सा समय लगता है सर उसमें एसे लिखने से पहले कि अ, 5 मिनट जा रहा है, 10 मिनट जा रहा है ऐसे करके, लेकिन अगर वो एक बार बन गया है आपके दिमाग में, तो आप बाकी के जो अ, 20 मिनट है, है ना?
डेफ़िनिटली। जी, जी, जी। हुँ, हुँ, हुँ।
उसमें हम बहुत अच्छा एसे लिख सकते हैं, ऐसा है।
बहुत बढ़िया। एक planning के साथ आपने काम किया।
जी सर, एक planning के साथ हम ऐसे कर सकते हैं सर।
बहुत बढ़िया। पढ़ाई के दौरान सेल्फ नोट्स बना रहे थे या फिर डायरेक्ट बुक से पढ़ लिया या कोचिंग के नोट से, क्या strategy रही आपकी?
सर नोट्स अ, मेरा ऐसा रहता है कि जब मैं पढ़ती हूँ तो बिना लिखे मेरे को याद नहीं होता है।
जी।
अ, जब मैं उसको लिखूँगी तो मेरे को बहुत अच्छे से याद होगा।
बहुत बढ़िया।
जैसे कुछ चीज़ होता है जो हमको पॉइंट्स में याद करने रहते हैं, छोटे-छोटे पॉइंट्स बना कर के ही उसको अगर लिख लिया 3-4 बार, तो वो बहुत अच्छे से हमारे दिमाग में छप जाता है।
हुँ। जी। हुँ। जी। जी।
तो मेरी वही strategy रहती है सर चीज़ों को याद रखने के लिए।
हुँ। याद रखने के लिए, लिख-लिख के याद करना।
जी सर। जी सर।
जी। पर डे शेड्यूल कैसे मैनेज किया आपने? लाइक सुबह पढ़ना है, शाम को पढ़ना है, आप चूँकि जॉब में भी थीं, बहुत सारे बच्चे हैं जो जॉब वाले हैं और उनको चैलेंज आता है जॉब के दौरान पढ़ने में, आपका शेड्यूल कैसा रहा?
जी सर। जी सर। सर शेड्यूल ऐसा था कि सुबह हम उठ कर के जितना जल्दी हो सके अपना पर्सनल काम पूरा करके अ अ, कम से कम 1 या डेढ़ घंटा तो मैं निकाल ही लूँ पहले ऐसा रहता था।
जी। जी। मॉर्निंग में।
हाँ, मॉर्निंग में।
जी।
फिर जैसे हम चले गए 11 बजे ऑफ़िस, तो वहाँ पे भी ऐसा था अ, एक्चुअली हम लोग वहाँ training में थे, तो हम लोगों को कुछ टास्क दिए जाते थे कि आज ये कंप्लीट करना है करके।
जी। जी। हुँ। हुँ।
तो ऐसा रहता था कि उसको जल्दी कंप्लीट कर लिए या जैसे हमको कभी ऑफ़िस में रुकना ही था, तो साथ में मेरे कलीग्स भी थे जिनके साथ हम पढ़ाई किया करते थे, तो कभी वहीं बैठ के पढ़ लिया करते थे।
हुँ। हुँ। बहुत बढ़िया।
फिर उसके बाद शाम को जब घर आए तो फिर शाम शाम से तो पूरा रात तक का समय हमारा रहता था कि हम उसमें कंप्लीटली पढ़ाई कर सकते हैं, ऐसा है सर।
जी, जी। जी, जी।
जी सर।
एग्ज़ाम के दिनों में हमें याद आती है कि ये नोट्स यदि छोटे फ़ॉर्म में हो या सिनॉप्सिस जैसा हो, उसके लिए कोई सेपरेट तैयारी आपने किया था?
हाँ, हाँ। अ, अरे एग्ज़ाम के बीच में अ, कुछ-कुछ नोट्स अ, मैंने बना के रखे हुए थे, जो मेरे को तुरंत कभी होता है ना कि हम पूरा पढ़ तो नहीं सकते बट अ, पन्ने एक बार पलट लें तो ऐसा लगता है कि हमने सब पढ़ लिया है ऐसा करके।
जी। जी। बहुत बढ़िया। हुँ।
तो मैं वैसा बना कर के रखी हुई थी सर कि छोटे-छोटे पॉइंट्स हम नोट कर लिए जो हमको याद नहीं रहते हैं।
हुँ। जी, जी।
जो याद रहते हैं उनको तो म अ, लिखने की या ऐसे जगह पे लिखने की कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन जो चीज़ याद नहीं रहते हैं, उसको अगर मैंने एक साइड लिख लिया है, तो उसको हम एग्ज़ाम के पहले देख लिए, तो वो हमको याद रहेगा कि अगर क्वेश्चन आया तो हमने देख के तो गया हुआ है, ऐसा रहता है।
जी। जी, जी। हम्म। बहुत बढ़िया। दोस्तों देखिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है एग्ज़ाम के दिनों में जो सिनॉप्सिस जैसी कोई चीज़ है वो आपके पास रिकलेक्ट करने के लिए, आइडियाज़ को एक जगह रखने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। रक्षा, कभी ncert का सपोर्ट लेने का मौका लगा, ncert पढ़ने का मौका लगा?
नहीं सर, जो मैं कोचिंग इंस्टीट्यूट स्पेशली आपके यहाँ का जो बुकलेट है, मैं उसी से ही काफ़ी हेल्प मिली मेरे को।
हम्म, हम्म। अच्छा, उसी से ही आपको हेल्प मिल गई, बहुत बढ़िया।
जी सर।
अ, कई बार दोस्तों देखिए होता है कि अ, हमारी एडवाइस होती है कि आप ncert से शुरू करें, अ, जैसे अलग-अलग छात्रों के साथ इंटरव्यू देखेंगे, मान लो सलील भी इस साल एओ बने हैं, उनके इंटरव्यू को आप देखेंगे तो ncert पर फोकस रहा, कुछ क्वेश्चन वहाँ से टकरा जाते हैं। हालांकि पीएससी में बुक्स की लिस्ट बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए आपके पास, और पाथ के नोट सफिशिएंट है, मोर देन इनफ है, और मीडियम वाइज भी हमने सेपरेट देकर रखा है।
हाँ।
मीडियम का कैसा रहा आपका? हिंदी मीडियम था, इंग्लिश मीडियम था?
सर मेरा हिंदी मीडियम था।
हिंदी मीडियम था, ठीक है। तो देखिए जो छात्र ये सोचते हैं कि इंग्लिश मीडियम वालों का ही सिलेक्शन हो रहा है, तो रक्षा हमारे सामने बैठी हैं और हिंदी मीडियम में आपने परफॉर्म किया। maths और साइंस को लेकर कभी चैलेंज आया कि उसको हिंदी मीडियम में करना है?
आ, सर थोड़ा सा रहा क्योंकि जब हम बायो पढ़ते हैं तो उसके जो टर्मिनोलॉजी रहते हैं वो हिंदी में बहुत टफ होते हैं।
जी। जी। जी।
बट अब चूंकि अब हिंदी मीडियम से ही पेपर दिला रही थी तो maths में तो उतना चैलेंजिंग नहीं लगा, बट थोड़ा सा मेरे को बायो वगैरह पढ़ने में थोड़ा सा रहता था।
जी। हम्म।
और चूंकि मैं तो हूँ ही साइंस वाली, तो उसमें फिजिक्स केमिस्ट्री और फिजिक्स केमिस्ट्री में तो कभी कोई दिक्कत ही नहीं आई और maths में भी दिक्कत नहीं आई।
बहुत बढ़िया।
थोड़ा सा बायो रहा क्योंकि वो थोड़ा अलग फील्ड हो जाता था और उसके जो टर्मिनोलॉजीज थे वो याद करने में थोड़े से प्रॉब्लम जाते थे मेरे को शुरू शुरू में।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
काफ़ी जब मैं फर्स्ट टाइम दिलाई थी 2017 में तो ऐसा था कि अ, मेरे को ऐसा लगने लग गया था कि यार बायो क्यों है इसमें ऐसा करके।
<laughs> जी।
फिर उसके बाद जब उसको समझने की कोशिश करें वीडियोस वगैरह देख के, बुकलेट्स वगैरह से, तो काफ़ी हेल्पफुल रहा वो मेरे लिए और उसमें कवर करने में इजी रहा सर।
जी। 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 ओके। बहुत बढ़िया। रक्षा, क्या मानती हैं pre के पहले एक तैयारी हो जानी चाहिए? क्योंकि ज़्यादातर नए बच्चे जो ट्राई करते हैं इस एग्जामिनेशन को, तो कई बार उनके दिमाग में चीज़ें आती हैं कि हम आ, सर हम फॉर्म भरे और एग्ज़ाम दिए, है ना?
जी।
आपका क्या मानना है, क्या एडवाइस है आपकी?
आ, कभी अपने साथ ऐसा हो जाता है सर कि हम हम पहले से किसी चीज़ के लिए प्रिपेयर नहीं रहते।
जी। हम्म।
जैसे मेरे साथ पहले हुआ था कि मैं एकदम ज़्यादा प्रिपेयर नहीं थी कि मेरे को CGPSC दिलाना है, तो लोगों के इंस्पिरेशन लेकर के मैं फॉर्म डाली थी।
हम्म। जी।
उस समय मेरे दिमाग में ऐसा नहीं था कि मैं pre निकाल लूँगी, मेरा mains रहेगा तो मैं क्या पढ़ूंगी, ये सब मेरे प्लान में नहीं था।
बिल्कुल बढ़िया। जी। जी। जी।
लेकिन जब pre निकला, एक कॉन्फिडेंस डेवलप हुआ, उसी समय से ही जैसे ही मेरा pre निकला मैं एकदम भिड़ गई थी कि नहीं यार mains तो दिलाना है, वो निकल नि, वो नहीं सोच रही थी कि निकलेगा कि नहीं निकलेगा, बट अच्छे से दिलाना है।
जी। जी। हम्म। हम्म।
तो जब मैं उसमें लग गई थी तो अ, उस समय ऐसा था कि मैं एकदम पूरा सिलेबस तो कंप्लीट नहीं कर पाई थी, बट मैं 70 टू 80% सिलेबस कवर कर ली थी सर।
हम्म
और वो मेरा इतना अच्छे से तैयार था जिसमें मेरे को काफ़ी अच्छे नंबर मिले थे उस समय।
हम्म
तो हर बार ऐसी strategy नहीं हो पाती कि हम पहले से ही सोच ले कि क्या करना है अपन को।
जी। जी।
कभी-कभी होता है अपॉर्चुनिटीज़ जिसको हम कहते हैं, आया है हमारे पास और उसको ग्रैब कर लो।
बहुत बढ़िया।
तो कम से कम अ, इंसान को ये प्रिपेयर रहना चाहिए कि हमको अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करना है।
बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया।
अब वो अपॉर्चुनिटी आपके पास कब आती है, या तो आप पूरा प्रिपेयर कर लेते हैं उसके बाद आती है, या जब आपकी प्रिपरेशन कुछ नहीं रहती है उसके पहले भी आ सकती है, उस समय भी आ सकती है।
तो सब
तो हमको ये प्रिपेयर होना चाहिए कि नहीं अपॉर्चुनिटी कब मिल रही है, हमको कैसे ग्रैब करना है, हमको अपने इसके लिए हमको रेडी करना चाहिए सर।
बहुत बढ़िया। देखिए कितनी सुंदर बात आपने कही कि अपॉर्चुनिटीज़ आपको बता कर नहीं आएंगी, या तो आप प्रिपेयर्ड हैं या तो नहीं हैं, दो बातें हो सकती हैं। हाँ, अब ये देखना है कि जब कोई आपको आपने कोई मिशन डिसाइड कर लिया तो फिर उसके बारे में, उसके सफलता के बारे में सोचिए, असफल होने के बारे में तो बिल्कुल भी नहीं सोचना है। रक्षा, इस बीच कई बार होता है कि करंट अफेयर्स को पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, नहीं पढ़ रहे हैं, बहुत सारी भ्रांतियां हैं।
हम्म।
आपकी strategy क्या रही करंट अफेयर्स को लेकर डेली बेसिस पर?
सर अभी जैसे कि शेड्यूल मेरा थोड़ा बिजी हो गया है, तो अभी मैं डेली न्यूज़पेपर नहीं पढ़ पाती हूँ, बट फिर भी मेरा करंट अफेयर देखने का ये रहता है कि यूट्यूब है, अपन चालू कर दिए उसको, सुन लिए, अपन को बहुत कुछ पता चल जाता है या कुछ नई चीज़ें पता चल रही है जिसको अपन नोट भी कर सकते हैं।
जी। जी। हम्म। जी जी। बिल्कुल।
तो हम करंट अफेयर से कंटिन्यू जुड़े रह सकते हैं। और जैसे कि मैं न्यूज़पेपर पढ़ना भी मेरी एक आदत बीच में बन गई थी, लेकिन फिर कुछ अ, ऐसा लगने लगा मेरे को न्यूज़पेपर में कि यार इसमें तो पूरा नॉलेज का चीज़ रहता नहीं है, है ना।
जी जी। हम्म। ठीक बात है।
तो फिर मैं यूट्यूब देखना ज़्यादा प्रेफर करती हूँ, या फिर अपने सोशल मीडिया में भी हम जो न्यूज़ चैनल्स वगैरह सब्सक्राइब करके रखे रहते हैं, उससे भी हम लोग को बहुत नॉलेज मिल सकती है सर।
हम्म। जी जी। बहुत बहुत बढ़िया।
क्योंकि आजकल ऐसा कोई पर्सन नहीं है जो सोशल मीडिया से जुड़ा ना हो, है ना।
हाँ, ऑब्वियसली सभी के अकाउंट्स होते हैं जी।
फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, उससे हमको काफ़ी न्यूज़ हम लोग को ग्रैब कर सकते हैं हम सर।
हम्म। बहुत बढ़िया। दोस्तों देखिए, यहाँ पर इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आपको न्यूज़ का इनकलकेशन करना होगा, उसे शामिल करना होगा और करंट अफेयर्स को अपने उत्तर में कैसे शामिल कर रहे हैं ये कला एग्ज़ाम हॉल में आपके लिए बहुत मायने रखती है। कई बार रक्षा एग्ज़ाम हॉल में जो seven days sorry four days का जो प्रेशर है सात पेपर्स के साथ, वो एक दिन में दो पेपर्स देना, उसके लिए कोई पहले से आपने प्रिपरेशन की?
हम्म। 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 उसके लिए सर मेरी प- पढ़ाई तो करके रखना ही रहता है।
जी।
उसके लिए सबसे जो मेरे को बेसिक प्रिपरेशन जो लगता है कि अपना सोने और उठने का जो टाइम टेबल है वो एकदम फिक्स होना चाहिए।
जी। बहुत बढ़िया।
क्योंकि सर पढ़ाई तो हम करते रहते हैं, है ना?
जी जी।
कि हमको कब पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ये पहले से ही अपन डिसाइड कर चुके रहते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
बट सबसे ज़्यादा हम लोग को प्रॉब्लम होता है कि यार नींद कंप्लीट नहीं हुई, एग्ज़ाम में उसका पूरा प्रेशर दिखाई देता है कि ये मेरे को याद नहीं आ रहा था क्योंकि मेरी नींद अच्छे से नहीं हो पाई थी।
ठीक बात। ठीक बात है, ठीक बात।
ये ब ये चीज़ होती है सर। तो मैं अपने आप को बस इतना कर लेती हूँ कि मैं 7 घंटे ही सोऊँ, उससे ना कम, ना उससे ज़्यादा।
बहुत बढ़िया। न ज़्यादा।
तो एग्ज़ाम टाइम में भी मेरे ये रहता है कि जैसे ही अ, 12 बजा मेरे को सोना है, मतलब सोना मतलब ऐसा नहीं कि बिस्तर में ही जाके सो गए, मतलब कंप्लीट सोना है।
जी।
और सुबह 7 बजे गए क्योंकि 9 बजे से पेपर रहते हैं सर, तो 2 घंटा अपने तैयारी के लिए चाहिए रहता है हमको एग्ज़ाम हॉल में पहुँचना रहता है, बैठना रहता है वहाँ पे।
बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया। तैयारी के लिए चाहिए। हम्म। जी।
तो ये सबसे पहले <laughs> मेरा मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग रहता है कि अपना जो अ, दिनचर्या है उसमें जो हमारा सोने का समय है वो हम कर लें।
बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। जी जी। जी जी।
बाकी फिर पेपर कैसे निकलते हैं वो तो समय पूरा निकल जाता है सर।
बिल्कुल। नहीं, वो आपके चेहरे को भी कोई देखेगा तो बता सकता है कि आप भरपूर नींद लेने वालों में से हैं और अच्छा है, बहुत हेल्दी चीज़ है बिकॉज़ नींद के बिना हमारा brain फंक्शन नहीं करेगा, ठीक है।
<laughs> जी सर। फंक्शन नहीं करता सर।
और दोस्तों इस वीडियो सीरीज़ में आपने देखा ये दूसरी कैंडिडेट हैं जो नींद के बारे में बात कर रही हैं। सलील भी नींद के बारे में बात कह कर गए हैं, आप उन्हें भी सुनेंगे और बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज़ जैसे पिछले वीडियोज़ में मैंने कहा कि एग्ज़ाम का शेड्यूल दोपहर का है आपका, मॉर्निंग तीन घंटे फिर दोपहर में तीन घंटे, दोपहर में सोने की आदत आपने पाल ली तो बहुत खतरनाक है वो, और उसी वक्त नींद आएगी आपको एग्ज़ाम के टाइम पर।
हाँ, दोपहर में 3 घंटे। हुँ। हाँ।
ठीक। इसके अलावा इंटरव्यू कैसा रहा आपका? ये पहला था या दूसरा? सॉरी दूसरा ही है आपका इंटरव्यू?
अ, जी सर, तीसरा इंटरव्यू था।
तीसरा था, ठीक है।
हाँ, हाँ।
ओवरऑल कैसा एक्सपीरियंस रहा?
ओवरऑल एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा सर, बाजकर सर का बोर्ड मिला था।
जी।
वो अम, हाँ जी सर, बाजकर सर का बोर्ड था।
ये इस बार के बारे में बता रही हैं आप? जी ठीक है।
उन्होंने काफ़ी अ, बहुत अच्छे अ, सवाल उन्होंने पूछे और मतलब ऐसा कोई ऐसा प्रेशर वाला सवाल उन्होंने नहीं पूछा।
हम्म हम्म।
बहुत ही अ, जॉली वे सा इंटरव्यू मेरा चला गया ऐसा था।
बहुत बढ़िया। हम्म हम्म। कुछ विशेष दो चार सवाल क्या रहे आपके?
और अ, विशेष सवाल में सर अ, अ, सर ने तो पहले छत्तीसगढ़ के बारे में मेरे से कुछ-कुछ चीज़ें पूछी थी मेरे एरिया के बारे से।
जी जी।
जैसा कि छुई खदान एरिया है तो सब लोगों का कॉमन क्वेश्चन रहता है कि यार छुई खदान नाम क्यों, है ना?
हम्म। हम्म हम्म।
तो वो एक चीज़ रहती है कि और कुछ-कुछ इतिहास की कुछ-कुछ जैसे वहाँ का गोली कांड हो गया और छुई की खदान होने से, पान की खेती होने से और एक रियासत भी रहा वो, तो उसकी वजह से काफ़ी फेमस है वो जगह, तो उससे रिलेटेड मेरे से कुछ क्वेश्चन हुए।
जी जी बिल्कुल। जी। जी।
और थोड़ा क्वेश्चन बैकग्राउंड से रिलेटेड रहा, इंजीनियरिंग से रिलेटेड रहा।
हम्म। हम्म।
और थोड़ा हॉबी से रहा सर। तो हॉबी मैंने एक डायरी राइटिंग और कुकिंग डाल के रखा हुआ था सर।
जी जी।
तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन हुए, उससे रिलेटेड भी ऐसे क्वेश्चन नहीं हुए कि ये कैसे बनाते हैं, वो कैसे बनाते हैं।
जी जी।
बहुत ही अच्छे क्वेश्चन किए स सर ने कि आप आप तो वर्किंग वूमन हैं, हाँ, तो आपको खाना बनाना है।
हम्म।
आप टाइम कैसे मैनेज करेंगे कि आप काम भी कर लें और खाना भी बना लें?
खाना भी बना रहे हैं, बहुत बढ़िया।
क्योंकि हॉबी है तो उसको तो ऐसा नहीं कि अ, काम के चक्कर में आप छोड़ दो। तो उनको मैंने बताया कि अ, सर हम जल्दी खाना बनाने के लिए जो है वो अ, क्या कहते हैं टाइम मैनेज करके पहले तो बना सकते हैं, क्योंकि खाना मतलब बनाने में आदमी को बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, 1 घंटा, डेढ़ घंटा उनके लिए पर्याप्त होता है अगर कोई कुकिंग कर रहा है तो।
मैनेज करके हम्म। ठीक कह रहे हैं। जी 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 जी
तो ऐसा करके और दूसरा क्वेश्चन उनका ये था कि आप ब खाना बना रहे हैं, गैस तो यूज़ होता है, उसको आप कैसे सेव करेंगे, है ना?
जी। अच्छा।
तो उनके लिए मेरा आंसर था कि सर खाना ढक्कन ढाक के पकाया जा सकता है, है ना?
बहुत बढ़िया।
हम कुकर में या चावल बना रहे हैं तो वो ढक के, सब्जी बना रहे हैं तो ढक के, तो इससे गैस काफ़ी सेव होता है करके।
बहुत बढ़िया। हम्म हम्म।
और जब मैंने कुकर कहा तो उनका क्वेश्चन था कि प्रेशर कुकर किस सिद्धांत में वर्क करता है। अब चूँकि मैं इंजीनियरिंग वाली भी हूँ, मैं कुकिंग भी बता रही हूँ, तो उनका ये क्वेश्चन आया।
अच्छा। हाँ हाँ।
तो फिर अ, मैंने बताया उनको इसका आंसर कि जैसे ही हम कुकर में खाना पकाते हैं तो दाब कम अ, दाब के वजह से खाना जल्दी पक जाता है, पानी का क्वथनांक कम हो जाता है, जिससे दाब बढ़ जाता है, तो फिर खाना जल्दी पक जाता है, इसलिए कुकर में जल्दी पकता है।
हम्म हम्म। जी। बहुत बढ़िया। बिल्कुल बिल्कुल।
तो फिर सर मज़ाकिया तौर पे बोलते हैं तभी उसको प्रेशर कुकर कहते हैं क्या करके।
<laughs>
मैं बोली हाँ सर, तभी उसको प्रेशर कुकर कहते हैं क्योंकि प्रेशर में ही खाना बनता है करके।
बहुत बढ़िया। बिल्कुल ठीक।
तो काफ़ी अच्छा सा जॉली सा इंटरव्यू चला गया, ऐसा कोई बहुत टफ या बहुत ईजी क्वेश्चन उन्होंने नहीं किए।
हम्म। जी जी जी। और अ, क्या अंदाज रहा मार्क्स का, कितने तक उन्होंने दिए नंबर?
जी सर। अ, जी मार्क्स अ, सर ने दिया था 88 मार्क्स दिया था सर।
88 बहुत बढ़िया, ठीक है, काफ़ी है।
जी सर।
85 प्लस अ, मिला हुआ कोई भी नंबर बहुत अच्छे कैटेगरी में आता है।
जी सर।
अ, इसके अलावा तैयारी में कई बार जब चैलेंज आता है, अ, हमारा रिजल्ट नहीं, कभी ऐसा हुआ भी होगा किसी एक pre में नहीं निकला है ना?
जी सर, हुआ था। अ, मेरा mains नहीं निकला था सर, 18 वाला।
mains नहीं निकला, ठीक है।
जी सर।
वो प्रेशर मैं चाहूँगा प्लीज़ शेयर करें बच्चों से कि कैसे उसको हैंडल करना, उसके बाद क्या strategy थी आपकी?
अ, सर बहुत अ, बुरा लगा था जब ए, 18 का mains नहीं निकला था और आसपास मेरे कलीग, क्योंकि हम जब सासों में ज्वाइन कर ली थी उस समय, तो जैसे ही हमारा mains का पेपर होने वाला था ना, उसके कुछ दिन पहले हमारी ज्वाइनिंग आ गई थी।
हाँ जी। जी जी। हम्म।
तो वो सब के चक्कर में, क्योंकि मैं बैंक में भी थी, तो वो छोड़ना था मेरे को, तो एक नई नई जॉब रहती तो अपन को पता नहीं रहता ना कि कैसे रिलीव हों या कैसे रेजिग्नेशन दें, फिर दूसरा ज्वाइन भी करना है।
जी। ठीक बात है। जी जी। हम्म।
तो ये सब में थोड़ा सा मैं ज़्यादा उलझ गई थी, जिससे मेरी mains की तैयारी अच्छी नहीं हो पाई थी।
जी जी। ओके ओके।
और ये वाला जो मैं आपको जो नींद वाला जो बताई थी ना, वो चीज़ मेरे साथ वहाँ पे हो गई थी।
<laughs> अच्छा।
तो मेरा एग्ज़ाम अच्छे से नहीं गया था, मुझे लग ही गया था कि शायद नहीं निकलेगा करके।
हम्म।
बट जब नहीं निकला तब तब ऐसा लगा कि नहीं यार कि मैं क्या कर रही हूँ? ये तो मैं अपने साथ ही बहुत गलत कर रही हूँ कि मैं छोटी-छोटी चीज़ों के लिए अपनी एक बहुत बड़ा ड्रीम बोल सकते हैं, उसको ध्यान नहीं दे रही हूँ।
बहुत जी, जी। जी। हम्म, हम्म, हम्म। ठीक बात।
फिर मैं उस पे वर्क करना चालू की कि नहीं यार अब पढ़ाई करनी है, अब जो भी हो जाए, जैसा भी हो जाए, पढ़ाई करनी है करके।
जी। जी, जी। जी।
तो फिर सर धीरे-धीरे पढ़ाई करना तो हम चालू कर ही दिए थे।
जी।
तो और अ, 19 में ऐसा हुआ mains का डेट भी काफ़ी खिसका, तो उसके चक्कर में और मतलब पहले तो ऐसा था ना कि एग्ज़ाम हो रहा है, तो उसके सम उस उस समय तक भी पूरी तैयारी मैंने कर रखी थी।
हम्म, हम्म। जी। बहुत बढ़िया।
फिर उसके बाद फिर वो डिले हुआ, तब मैंने पूरी तैयारी और मतलब तैयारी दोबारा हो गई मान के चलो।
हम्म। जी, जी, जी।
लेकिन उसका अ, क्या बोलूँ <laughs> उसको बैड लक बोलूँगी कि मेरा 19 में नहीं हुआ और 20 में उसका रिज़ल्ट दिखा सर ऐसा है।
कोई बात नहीं। बहुत बढ़िया।
जी सर।
दोस्तों पेशेंस मैं हमेशा कहता हूँ और असफलता भी आपकी सफलता का एक पार्ट होता है। यदि उसे आप नज़रअंदाज कर दें तो फिर आप सीख नहीं पाते हैं। और आप देख रहे हैं कि रक्षा ने कैसे उसको रियलाइज़ किया अपनी गलतियों को समझना ताकि दोबारा गलती ना हो। गलती तो हो लेकिन हर दिन नई गलती करें और सीखें, that is very important.
जी sir.
और पुरानी गलती से आप लर्न करें, ये फिर उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट। इसके अलावा रक्षा, जो सीजी वाले सेक्शंस हैं उनके answer writing को कैसे आपने प्रेजेंट किया?
जी सर।
क्योंकि बहुत सारे बच्चों के सवाल होते हैं सर हम पॉइंट वाइज लिखें, पैराग्राफ में लिखें, देन डायग्राम कहाँ डालें, क्या रहा आपका प्रेजेंटेशन?
सर कुछ आप कुछ क्वेश्चन से ही समझ में आ जाते हैं कि हमको पॉइंट्स वाइज़ लिखने हैं या फिर डायरेक्ट आंसर लिखना है।
हम्म। जी।
जैसे हम लोग को अ, कभी पूछ लिया कि कौन-कौन से कारण हैं इसको बताओ, तो हम यहाँ पे एक कारण तो नहीं बताएँगे, हम यहाँ पे ऑब्वियसली 3-4 जितने भी कारण हों वो बताएँगे।
हम्म, बहुत बढ़िया। जी, जी।
और कुछ क्वेश्चन ऐसे रहते हैं जिसको हम डायरेक्ट लिख सकते हैं, ऐसा है।
जी।
तो सर वही strategy रही मेरे को, उनको बिना पॉइंट का हम लिख सकती हूँ।
उनको पॉइंट वाइज।
जैसे कि अम, किस टाइप से क्वेश्चन एनालिसिस वाले जो क्वेश्चन रहते हैं सर, उसको हम डायरेक्ट लिख सकते हैं, ऐसा है सर।
जी, जी। एनालिसिस वाले जो क्वेश्चन है, हाँ, हम्म। जी। बहुत बढ़िया। ये डिपेंड करता है दोस्तों, देखिए कितनी बढ़िया बात है कि क्वेश्चन को समझिए कि मान लो उन्होंने पॉइंट्स में आपसे एक्सपेक्ट किया है कि बहुत सारे पॉइंट्स लिखने हैं तो ऑब्वियसली वो पॉइंट्स में जाएंगे। सो, इस स्टेज से मैं आपको ये समझा दूं कि कोई इसके लिए फिक्स रूल नहीं है कि पॉइंट वाइज लिखेंगे तभी नंबर आएंगे या पैराग्राफ में लिखेंगे तभी नंबर आएंगे। नंबर तो आपके कंटेंट पर आएंगे। और आप देख रहे हैं रक्षा हिंदी माध्यम से फिर भी उन्होंने बेहतर प्रदर्शन किया। और क्या कभी ऐसा लगा कि हिंदी माध्यम में कंटेंट कम है रक्षा?
अ, नहीं सर, ये तो हम नॉलेज कहाँ-कहाँ से ले सकते हैं इस पे डिपेंड करता है कि ऐसा नहीं रहता कि इंग्लिश में हमको ज़्यादा कंटेंट मिलेंगे।
जी।
हाँ, ये ये बात अगर आप बोलें कि इंग्लिश में ज़्यादा कंटेंट है, ज़्यादा बुक्स होती हैं, ये सब UPSC के लेवल में श्योरली लागू होती है।
बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक।
लेकिन अगर मैं CGPSC की बात करूँ तो काफ़ी कंटेंट हम लोग इकट्ठा कर सकते हैं।
बहुत बढ़िया।
अ, लाइब्रेरी वगैरह से हो गया।
हाँ, मतलब आई मीन आपने कुछ इंग्लिश में भी पढ़ा, कुछ कंटेंट इंग्लिश में भी ट्राई किया पढ़ने के लिए?
हाँ सर, कुछ चीज़ें जो है जैसे मेरी शुरू में आदत थी मैं करंट अफेयर इंग्लिश में पढ़ती थी सर और वो धीरे-धीरे मैं उसको फिर हिंदी अडॉप्ट की क्योंकि मेरे को अ, answer writing में उसको डालना होता था।
जी।
तो मैं धीरे-धीरे उसको हिंदी में आ गई थी।
जी, जी।
तो शुरू-शुरू में इंग्लिश में पढ़ती थी, इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ती थी, द हिंदू क्योंकि उसमें कंटेंट ज़्यादा रहता था, करंट अफेयर का ज़्यादा अच्छे से समझाया जाता था उसमें।
जी, जी। जी। ठीक बात।
तो वो मैं पढ़ती थी सर, द हिंदू से पढ़ लेती थी, इंग्लिश वाले से पढ़ लेती थी।
बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया।
जी सर।
अ, आपका जो निवास स्थान छुईखदान है अ, अभी विकास कैसा है वहाँ का?
जी सर। सर अभी वहाँ का विकास तो काफ़ी बेहतर है।
हाँ।
पहले वहाँ तो अ, जब हम पढ़ते थे तो अ, इंग्लिश मीडियम स्कूल भी नहीं हुआ करती थी वहाँ पे।
जी, जी। जी, जी, जी।
अब वहाँ पे इंग्लिश मीडियम स्कूल खुल गए हैं और काफ़ी अ, पुराने जो गवर्नमेंट स्कूल थे, उनकी भी स्थिति काफ़ी बेहतर हो चुकी है।
जी, जी।
मैं आपको बताई थी कि मैं भी गवर्नमेंट स्कूल से पढ़ी हूँ ऐसा करके, तो वहाँ की भी स्थिति काफ़ी अच्छी है, टीचर्स काफ़ी अच्छे हैं, जो पढ़ाते हैं वहाँ पे सर।
हुँ। जी, जी। जी। हुँ, हुँ, हुँ। अब वहाँ पर क्या बच्चे अ, वापस तैयारी कर रहे हैं? आपको देखकर उनको लगा होगा कि हम भी जी।
हाँ सर, बि अ, बिल्कुल कि क्योंकि मैं अभी जाती हूँ यहाँ पे तो मतलब मम्मी कहती है कि अ, सब तेरे को पूछ रहे थे कि तू कब आएगी, तो कब तेरे से मिल सकें।
अच्छा।
ऐसा वाला वहाँ पे है कि मतलब तुमसे कुछ पूछ सकें कि कैसे तैयारी किए, क्या किए?
जी, जी। जी, जी।
तो अच्छा लगता है सर ये सुन कर के कि वहाँ से हम निकले हैं और वहाँ के लोगों को गाइड करना भी हमारा एक कर्तव्य है।
बहुत बढ़िया। राइट। जी, जी।
तो मेरे को बहुत अच्छा लगता है जब मैं वहाँ जाती हूँ और कुछ बच्चे मम्मी के स्कूल के जो है वो आते हैं और पूछते हैं कि दीदी ये कैसे पढ़े, ये कैसे पढ़े?
जी, जी।
हालाँकि वो लोग अभी बहुत छोटे हैं लेकिन फिर भी मेरे को अच्छा लगता है कि उनकी जिज्ञासा है कि हमको आगे बढ़ना है, जैसा दीदी करी है वैसा करना है।
बहुत बढ़िया। जी। जी, जी।
ऐसा वाला जो है ना वो देख के बहुत अच्छा लगता है सर वहाँ पे।
बहुत बढ़िया। अ, कभी स्कूल कॉलेज वहाँ जाने का मौका लगा पास होने के बाद?
हाँ सर, पास होने के बाद जाने का मौका लगा था सर। उस समय अ, ब सासों ही थी सर तो अ, गई थी सबसे मिली थी अ, बाकी टीचर्स वगैरह से, तो काफ़ी अच्छा लगा सबका आशीर्वाद मिला हुआ, काफ़ी अच्छा लगा सर।
जी। अच्छा। जी, जी। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों देखिए अ अ, छुईखदान जो है वो बहुत बड़ा एरिया नहीं है, ना ही बहुत छोटा है, लेकिन आप जीवन की चुनौतियों से पार पाते हुए आगे बढ़ते हैं और आप आपकी मेहनत करते हैं। अ, सधे हुए तरीके से जब आप मेहनत करते हैं तो सफलता निश्चित हासिल होती है और वन नाइट या अ, 2 दिन या अ, 10-15 दिनों की सफलता नहीं होती है, आपकी मेहनत और उसको लंबा समय चाहिए। अ, आप कभी अपने अ, असिस्टेंट डायरेक्टर के लिए भी तैयारी की थी किसी एक टाइम पर।
जी सर, असिस्टेंट डायरेक्टर इंडस्ट्री का जो निकला था, जो मेरा पहला CGPSC का पेपर था।
जी। जी, जी। जी, जी, जी।
जी सर।
तो वो उसके बाद से लेकर अब तक की जर्नी मेरे ख्याल से फाइव इयर्स की हो गई आपकी, four four to five years, है ना?
जी sir, बिल्कुल सर।
तो देखिए पाँच साल तक आप पढ़ाई से जुड़े रहते हैं एंड then उसके बाद क्योंकि रक्षा हमारे पास उसी दौरान ही आई थी इंटरव्यू की तैयारी के लिए और आप खुद स्वयं पढ़ी हैं और हमने तो आपको इंटरव्यू तैयार कराया।
जी सर, उसी दौर।
तो वहाँ से लेकर अभी तक की जर्नी में जो बदलाव आए हैं पीएससी में, वो भी आपने अंदाज लिया क्योंकि आपने पुराने पैटर्न को भी दिया और नए पैटर्न में भी दिया।
पुराना, जी सर, हाँ सर।
छात्रों को कोई एडवाइस देनी चा, देना चाहेंगी कि अब जो नया पैटर्न है और चूंकि अभी मल्टीपल चॉइस वाले जो क्वेश्चन है प्रीलिम्स वाले, उसमें मल्टीपल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आ रहे हैं, तो उसके बारे में कुछ एडवाइस देना चाहेंगी आप?
हुँ। हुँ। जी सर। अब सर मल्टीपल अ, ये चॉइस वाला जो पहले जो था, वो एक ना वन वर्ड आंसर था कि हाँ पता है तो सही है, है ना?
जी। जी, जी।
उसमें हम श्योर भी रहते थे।
जी।
बट अभी जैसे स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आ रहे हैं, तो उसके लिए हम लोग को छोटी-छोटी चीज़ों को पढ़ना पड़ेगा, साथ ही याद भी रखना पड़ेगा सर, कि अ, अगर किसी अ, किसी सत्याग्रह में 500 लोग थे तो अपन को वो 500 याद रखना पड़ेगा।
जी, जी। जी, जी। बहुत बढ़िया।
तो उसके लिए हमको डीपली तैयारी करने की आवश्यकता है सर कि हम उसको और बेहतर और जितना ज़्यादा उसके बारे में जानकारी हासिल कर सकें, करें।
जी, जी। जी।
क्योंकि अब तो ये हर फील्ड में पूछेंगे ना, चाहे वो छत्तीसगढ़ का हो या चाहे इंडिया लेवल में जो भी जीके क्वेश्चन रहते हैं उसमें, तो उसके लिए तो प्रिपरेशन एक अलग तरीके से करनी ही पड़ेगी।
बिल्कुल। चलिए, बहुत बढ़िया। दोस्तों पैटर्न बदला तो है और देखिए शुरू से मेरा मानना है कि आप pre की तैयारी मत कीजिए, mains की तैयारी मत कीजिए, आप CGPSC की तैयारी कीजिए। क्योंकि होता क्या है कि जब हम विषय को बांट देते हैं pre और mains में तो वो विषय हमारा बिखर सा जाता है।
जी सर। हुँ। बिखर जाता है।
मैं आपके कमेंट चाहूँगा इंटीग्रेटेड अप्रोच के बारे में, pre और mains मिलाकर जो तैयारी करते हैं।
हाँ। हाँ सर, जैसे कि अब जैसे स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आ रहे हैं, तो उसके लिए हम pre वाला सिर्फ अ, 4 आंसर में से एक पढ़ के तो जा नहीं सकते।
जी। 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 जी, जी, जी।
लेकिन अगर हम mains के लिए भी साथ ही साथ तैयारी करें, तो ये रहता है कि हमारा स्टेटमेंट भी रेडी होते जा रहा है उससे, कि क्योंकि हम लोग को लिखना भी पता चल जाएगा और वहाँ पे pre में उसको चूज़ करना, 2 में से 3 है ना?
जी, जी, बहुत बढ़िया।
ये सब चूज़ करना, 3 में से 2 या जैसा भी चूज़ करना, ये हमारे लिए ईज़ी हो जाएगा सर कि अगर हम लोग दोनों का तैयारी साथ में करके चलें तो।
जी, जी। बहुत बढ़िया। जी।
क्योंकि मेरी एडवाइस शुरू से ही सबको यही रही है कि सिर्फ pre का ही मत करो, क्या pre निकाल के चुप बैठना है?
जी।
नहीं बैठना है, तो mains का भी करो, ऐसा वाला रहता है सर।
बहुत बढ़िया। जी।
क्योंकि इंटरव्यू तो एक अलग ही चीज़ हो जाती है जिसमें हमको अपनी पर्सनैलिटी सामने वाले के सामने रखनी पड़ती है।
बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया।
तो मेरा ये मानना है कि pre और mains दोनों की तैयारी करो, सिर्फ एक ही तैयारी नहीं करनी है हमको, दोनों में से कोई एक पेपर तो नहीं निकालना है सर, दोनों निकालना है तो दोनों का तैयारी करना है सर।
जी, जी। बहुत बढ़िया।
जी सर।
रक्षा, हमारे स्टेट में वैसे गर्ल्स को हमने लगभग बराबरी का दर्जा देखा है, बहुत भेदभाव तो नहीं है हमारे राज्य में, फिर भी बीइंग अ गर्ल लाइफ में चैलेंजेस आते हैं बहुत सारे और घर से बाहर निकलना है, तैयारी करना है, परिवार का सपोर्ट कैसा रहा आपके साथ?
हुँ। तो मेरे साथ बहुत अच्छा रहा क्योंकि मम्मी और पापा दोनों मतलब काफ़ी सपोर्टिव रहे।
जी। हम्म।
मैं बोली मेरे को बाहर जाके पढ़ना है, शुरू में मेरी घर में तैयारी नहीं हो पा रही थी।
जी।
मैं बोली मैं घर में नहीं पढ़ सकती, मेरे को बाहर जाना है।
जी।
तो मेरे को किसी ने एक शब्द नहीं रोका कि तुझे जाना क्यों है, क्यों कोचिंग करना है, किसकी करनी है।
जी। जी।
मतलब मैं बस उस समय ऐसा था कि मेरा पढ़ाई नहीं हो पा रहा है तो मेरे को बाहर जाना है। मेरे को कोई कुछ पूछा नहीं, मम्मी-पापा दोनों से कोई पूछे नहीं, बोले हाँ ठीक है तेरे को बाहर जाके पढ़ना है, ठीक है तू बाहर जाके पढ़।
<laughs> जी। जी।
तो अभी तक कि अ, वहाँ उसके पहले से भी और अभी तक के मम्मी-पापा का सपोर्ट काफ़ी रहा है मेरे साथ, जिसकी वजह से मैं अ, इतना आगे बढ़ी हूँ।
बहुत बढ़िया। घर में आप ही बड़ी हैं?
जी सर, मैं बड़ी हूँ घर पे।
ओके, ठीक है। तो मतलब बीइंग अ गर्ल और पापा आई थिंक आपने जैसे बताया घर में व्यवसाय है आपके, है ना?
जी सर। हाँ। हाँ, हाँ।
उसके बावजूद भी उन्होंने आपको अनुमति दी, ये एक बड़ी चीज़ होती है।
हाँ।
कई बार मैंने देखा है पेरेंट्स भी आ, सोच लेते हैं कि नहीं भाई जो कुछ है यहीं कर लो, बाकी तो ठीक है आगे देख लेंगे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
सो, दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है जब परिवार वालों का सपोर्ट मिल जाए, लेकिन परिवार का सपोर्ट तब मिलेगा जब आपका डेडिकेशन उनको दिखता है। दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आपने इससे पहले आपका जो इतिहास रहा है उसमें आपने क्या किया है, क्योंकि कई बार पेरेंट्स को कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता, इसलिए भी वो आपका सपोर्ट नहीं कर पाते हैं।
हाँ।
बाकी फिर आपके लाइफ में यार दोस्त और गुरुजन सब मिलते जाते हैं तो आप धीरे धीरे आगे बढ़ते बढ़ते जाते हैं। सो, रक्षा चलिए बहुत आपको आगे के लिए शुभकामनाएँ और I hope अगला एग्ज़ाम भी आप दे रहे हैं?
जी सर, thank you sir.
नहीं
अ, सर अभी तक तो ऐसा है कि दे रही हूँ क्योंकि अभी ऐसा कभी पढ़ाई नहीं करूँ तो ऐसा लगता है कि यार क्या करूँगी अगर पढ़ाई नहीं करूँगी तो, ऐसा लगने लगता है।
दे रहे हैं, ठीक है। क्या करें, <laughs> बहुत बढ़िया।
जी सर।
तो चलिए हम आशा करते हैं और हमारी शुभकामनाएं भी हैं कि डिप्टी कलेक्टर बनकर अगला इंटरव्यू शूट करें रक्षा के साथ।
जी सर।
और ओवरऑल मैं आखिरी सेंटेंस के तौर पर समझना चाहूँगा, पाथ का ओवरऑल सपोर्ट कैसा रहा?
सब बाद का जो कभी होता है कि अ, आप बाद में आपको कौन सपोर्ट कर रहा है ये क- ये भी मायने रखता है, लेकिन जो आपका जो बेसिक होता है, जैसा मैं आपको बताई थी कि जब मैं पहली बार इंटरव्यू देने आई थी, मैं बहुत ज़्यादा डरी सहमी थी, आपको भी पता होगा कि अ, मैं बोल नहीं पा रही थी आपके सामने आंसर पता होने के बावजूद भी।
जी जी। हाँ, याद है, बिल्कुल मुझे याद है, बिल्कुल याद है। जी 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 जी
लेकिन जो फिर आपने सपोर्ट किया, काफ़ी चीज़ें समझाया और मैडम ने बहुत चीज़ समझाया कि ये ये चीज़ भी ज़रूरी है, सिर्फ आंसर पता होना ज़रूरी नहीं है और बाकी जो अपनी पर्सनैलिटी वाली चीज़ें हैं ये भी पता होना ज़रूरी है।
जी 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 जी।
तो वो मेरे लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहता है कि बेनिफिशियल रहा कि अभी मैं किसी भी इंटरव्यू में मेरे को ये प्रॉब्लम नहीं होती कि यार मैं डर रही हूँ, ये वाली बात नहीं होती।
ठीक बात,
तो जो मेरे अंदर से जो इंटरव्यू का डर था वो आप लोगों ने निकाला था सर, इसके लिए आप लोगों को बहुत बहुत थैंक यू।
बहुत बढ़िया, बहुत बहुत धन्यवाद।
और ये जो बेसिक चीज़ें हैं वो मेरे को यहाँ से मिली और ये तो है ही सर फिर आगे।
चलिए बहुत बढ़िया। सो ढेर सारी शुभकामनाएं और आई होप आप सभी लर्न करेंगे और।
जी सर, थैंक यू सर.
एक और सेंटेंस आप लोगों के लिए ही मैं फिर से कहलवा लेता हूँ। कोई डूज एंड डोंट्स टाइप की चीज़ें हैं आखिरी सेंटेंस जो छात्र नए लेवल की तैयारी कर रहे हैं उनके बारे में रक्षा कुछ कहना चाहेंगी?
डूज और डोंट्स तो हम ही बनाते हैं सर कि हमको क्या करना है, क्या नहीं करना है।
जी। जी।
और मेहनत करो, अपना जो टारगेट है उससे कभी मत भटको कि हमको पता होना चाहिए कि हमको हासिल क्या करना है।
जी।
जब तक हम उसको हासिल नहीं कर सकते, नहीं करे हैं, तब तक कि हम लोग को शांत तो बिल्कुल बैठना नहीं चाहिए कि उसके ऊपर लगे रहो लगे रहो।
बहुत बढ़िया।
जैसे विवेकानंद जी की लाइन है, उठो जागो और बिना लक्ष्य तक पहुँचे रुको मत। तो हमको वो चीज़ बिल्कुल फॉलो करनी चाहिए।
बहुत बढ़िया।
उनकी ये लाइन मैं हमेशा फॉलो करती हूँ और हमेशा अपने मन में ये चीज़ तो रखना चाहिए कि हाँ मैं कर सकती हूँ और मैं ये करके रहूँगी। ये मेरी जो सर लाइन है जिसमें हमेशा अपने आप को मोटिवेट करती हूँ कि हाँ मैं कर सकती हूँ और मैं करूँगी, जिससे हम हमेशा आगे ही बढ़ेंगे सर।
बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया। First class.
जी sir.
So I hope ये संदेश आप तक पहुंच रहा है दोस्तों, और छुई खदान के जितने भी छात्र हमको सुन पा रहे हैं आपको भी ढेर सारी बधाइयाँ, क्योंकि आपके क्षेत्र से एक कैंडिडेट आज हमारे साथ इंटरव्यू कर रही हैं और आप भी सफलता के झंडे गाड़ सकते हैं। और अपने कंफर्ट जोन से बाहर आइए, तैयारी कीजिए, कोचिंग क्या कैसे करना है वो आपकी इच्छा है, बाहर निकलिए और मेहनत कीजिए, बाकी चीज़ें समय पर छोड़ दीजिए और आप मेहनत करेंगे तो सफलता ज़रूर हासिल होगी। तो चलिए आपसे विदा लेते हैं और रक्षा बहुत बहुत धन्यवाद आने के लिए, और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you sir.
Thank you.